To E learning with Heena ma'am channel. आज हम प्रैक्टिस सेट बारह को लेके आए हैं। आपको बता दें कि हमने कहा था कि प्रैक्टिस सेटों को आप ज़रूर लगाइएगा। हम 25 तक के क्वेश्चनों की गारंटी लेते हैं तो वो कल प्रूव हो गया, क्योंकि कल की जो पेपर है उसमें प्रैक्टिस सेट से 25 तक क्वेश्चन आराम से आ गए हैं। क्योंकि हमने क्या करा है कि स्क्रीनशॉट ले लेके प्रैक्टिस सेटों की आपको क्या करा है, telegram channel पर भेजा है कि यहाँ से क्वेश्चन आया, यहाँ से क्वेश्चन आया है। तो आप प्रैक्टिस सेट की इम्पोर्टेंट समझिए तथा प्रैक्टिस सेटों को ज़रूर एक बार देखिएगा, क्योंकि ये क्या है, आपके जो 25 नंबर उछाल लाएगा वो अमूमन बहुत अच्छा स्कोर बनाएगा। क्योंकि आपको पता है कि ईच नंबर कितना है। अगर अगर टीजीटी की बात करें तो आपका चार नंबर देता है ये क्वेश्चन, अगर पीजीटी की बात करें तो थ्री पॉइंट फाइव देता है। तो यानी यहाँ पे आपको देखना है कि अगर एक क्वेश्चन भी आपका पढ़ा हुआ पछता है तो ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि इससे क्या होगा कि आप और ज़्यादा मोटिवेट हो सकेंगे। जिनका कल अच्छा पेपर गया है वो आगे पी आपका पीजीटी के लिए क्या होंगे, मोटिवेट हो सकेंगे, क्योंकि अपने आप ये मोटिवेशन है खुद से। चलिए एडमिट कार्ड आ चुके हैं पीजीटी के, आपको बता दें तो ये जो पीजीटी एग्जाम है वो सत्रह को है। तो हम देख लेते हैं कि क्या है, सत्रह अठारह दो दिन पीजीटी चलेगा। तो आपके एडमिट कार्ड आ चुके हैं तो आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। हो गया आगाज युद्ध का, युग बदलने की तैयारी, जीत उसी की होगी जिसका संघर्ष है जारी। तो आप वो बंदे हैं जिनका संघर्ष जारी है, जिनका संघर्ष अभी थमा नहीं, क्योंकि अभी मंजिल मिला नहीं। जब तक मंजिल नहीं मिल सकती हम बैठ नहीं सकते, क्योंकि हमारे रगों में क्या है, खून बहता है, तो इसलिए हम बैठ नहीं सकते। चलिए हम इसी मोटिवेशन कोड के साथ आज का प्रैक्टिस सेट बारह शुरू करते हैं। ये प्रैक्टिस सेट शुरू करते हैं बारह, इसी में हम बताते जाएँगे कहाँ कहाँ से आपके क्वेश्चन कल बने थे, यानी सात तारीख को टीजीटी के एग्जाम में आए थे। सेम उसी तरह हर प्रैक्टिस सेट ने एक ना एक क्वेश्चन दिया है। जैसे आपका तिकोनी पट्टी, मतलब सिर के लिए कितनी पट्टियों का यूज़ करना चाहिए, ये मैं एक प्रैक्टिस सेट में करा चुकी हूँ, मुझे बहुत अच्छे से याद है। तो ये क्या था, हर प्रैक्टिस सेट ने आपको एक या दो क्वेश्चन दिया ही दिया है। तो अगर एक प्रैक्टिस सेट आपको आठ नंबर, दस नंबर या बारह नंबर देके जाता है तो कोई भी बुराई नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं हम प्रैक्टिस सेट बारह। देखते हैं इसमें पहला क्वेश्चन क्या है, हमारे शरीर में कुल कितना जल तरल पदार्थ के रूप में कोशिकाओं में रहता है। आपको बता दें कि एक बहुत अच्छी बात है कि कल प्रैक्टिस सेट में एक भी रसोई से क्वेश्चन नहीं था, तो कितना था, सत्तर परसेंट, ठीक है। हमने भी रसोई से क्वेश्चन ना के बराबर ही लिए थे। और जो विद्यार्थी पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बता दें कि हम अद्भुत श्रृंखला स्टार्ट करेंगे प्रैक्टिस सेट की, जिसे आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि वो भी आपके पेपर में ऐसे ही कि ऐसे क्वेश्चन घुमा के थोड़े से लैंग्वेज से आपको मिल जाएंगे। तो आप पीजीटी की अगर तैयारी कर रहे हैं तो आने वाली श्रृंखलाओं को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज से हम कुछ नई श्रृंखला के नाम से उसको पीजीटी के जो प्रैक्टिस सेट है उनको शुरू करेंगे।
तो कितना परसेंट होना चाहिए वो हमारा सत्तर परसेंट। और ये अफवाह जो आ रही है कि पेपर आउट हो गया या पेपर कैंसिल हो गया, तो इसके लिए आप घबराइएगा नहीं, क्योंकि यूपी में एग्ज़ाम होना, वो तो मैंने कहा था आप, आपका आयोग ही कुछ दस नंबर गलत दे, वो दस क्वेश्चन गलत देगा, तो कुछ ऐसा भी नज़र आ रहा था पेपर में कल। तो इस तरह से क्या है कि एक दो क्वेश्चन फिर भी गलत हैं उसमें, तो देखा जाएगा। बट आप इससे लेकर परेशान ना हो कि एग्ज़ाम कैंसिल हो जाएगा या आउट हो गया है। अगर हो गया तो भी क्या है, हम तो हर समय तैयार हैं, क्योंकि युद्ध हमारा कर्म है, तो इसलिए आप पीछे नहीं हट सकते। आपका भी क्या कर्म है और धर्म है, वो है एग्ज़ाम को फाइट करना, ठीक है। तो चलिए, हमारे शरीर में कितना है, सत्तर परसेंट जल है, कोशिकाओं में रहता है। जीवधारियों के शरीर में कितना है, ये आपको जो PDF बता दें वो हमारे telegram channel पर मिल जाएगी, क्योंकि ये श्रृंखला हमने इसलिए चालू की थी विद इन आंसर, क्योंकि टाइम बहुत कम था, टाइम बहुत कम है, हम किसी तरह का कन्फ्यूजन नहीं चाहते थे, क्योंकि जो बिना विदाउट आंसर होती है उसमें क्या होता है, बच्चों को बहुत कन्फ्यूजन होता है, वो बी सी डी इस तरह से होता रहता है। तो हमने क्या करा था, विद आंसर प्रैक्टिस सेट लगाए थे, वही हम पीजीटी में करेंगे, जिससे कि क्या होगा, अगर कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप प्रूफ रखिए, फिर उसको कन्फ्यूजन को रखिए, तो आपको क्या है उससे और अधिक सीखने को मिलेगा। अगर फिर भी ना हो तो फिर बताइएगा, फिर हम पूरी कोशिश करेंगे अपनी तरफ से, ठीक है। तो क्या होगा, प्रैक्टिस सेटों में हमें ज़्यादा सहूलियत होगी तथा हम ज़्यादा सीख पाएंगे। विटामिन बी थ्री को कहते हैं, तो विटामिन बी थ्री से कल कोई रिलेटेड क्वेश्चन नहीं आया, बट विटामिन से नहीं आके हमारा किससे आया था, जठर रस से आया था। तो आप बता सकते हैं कि जो जठर जठर ग्रंथि में कौन सा रस बनता है या कौन सा एंजाइम बनता है, अगर आप प्रैक्टिस सेट को देख रहे हैं तो। विटामिन बी थ्री को कहते हैं। अगर जिन विद्यार्थियों की इच्छा होगा हमें टीजीटी का पेपर देखना है तो वो telegram channel पर जाकर उसे देख सकते हैं, मैंने वहाँ अपलोड कर दिया है कल का टीजीटी का एग्जाम। बी थ्री की बात करें तो इसको बोलते हैं पेंटोथेनिक अम्ल। क्या कहते हैं इसको, पेंटोथेनिक अम्ल कहते हैं बी बी थ्री को, ठीक है। बी थ्री को पेंटोथेनिक अम्ल है। अगर बात करें राइबोफ्लोविन तो राइबोफ्लोविन बी, बी टू है। अगर बात करें आपका नियासिन, नियासिन बी फाइव है। आपका बात करें पायरिडॉक्सिन तो ये बी सिक्स है, ठीक है। ये जरूर देख लेना, क्योंकि क्या होता है कि ये इस तरह से क्वेश्चन टपक जाते हैं। आपका है मैरास्मस रोग निम्न की कमी से होता है। बता दें जो आपका पीजीटी है उसमें साइंस की ज़्यादा पोर्शन आएगा, तो हमारी जो आने वाली श्रृंखला है वो भी उस पर ही फोकस करेगी, क्योंकि उसका साइंस का जो सिलेबस है वो बहुत है लेंथी है, यानी बहुत बड़ी यूनिट दे रखी है। तो जब जिसका पार्ट ज़्यादा है सिलेबस में तो उसका पार्ट पेपर में भी ज़्यादा होगा, ये अमूमन फैक्ट बात है।
ठीक है, तो बस आपसे यही कहा जाएगा कि आप प्रैक्टिस सेट को नहीं छोड़िएगा, बात बाकी तो बात बात में है कि क्या आएगा क्या नहीं आएगा। ठीक है, क्योंकि ये देखना काम किसका है जो प्रैक्टिस सेट बना रहा है कि कितना किसमें से आ सकता है। ठीक है, तो चलिए मेरा आपका मैरास्मस रोग निम्न की कमी से होता है, तो वो हमारा है आपका प्रोटीन और कैलोरी की कमी से होता है। नेक्स्ट चलते हैं, सोयाबीन में निम्न प्रोटीन पाया जाता है, तो सोयाबीन में याद रखिएगा ग्लाइसिन पाया जाता है। निर्णय लेने की प्रक्रिया सही क्रम बताइए, तो इसमें जो सही क्रम होता है निर्णय लेने की प्रक्रिया में वो कुछ इस तरह होता है। समस्या को परिभाषित करना, समस्या का विश्लेषण करना, आपका है वैकल्पिक साधनों का विकास करना, सबसे अच्छे समाधान का चयन करना, दूसरा है निर्णय को प्रभावशाली क्रिया में परिणत आपका है परिणत करना। ठीक है, जो आपका निर्णय है उसको प्रभावशाली क्रिया में रखना। आपको बता दें कि इसका हम आंसर इसलिए दिखा देते हैं क्योंकि यहाँ पे क्या है बी आंसर है, क्योंकि कल कुछ प्रैक्टिस सेटों के क्वेश्चन हूबहू पेपर में मिले थे, आपको ऑप्शन भी चेंज नहीं मिले थे, तो हो सकता है इतने लंबी क्वेश्चन को ऐसे कैसे उठा कर रख दिया जाए। तो आपको इसका आंसर भी देख लीजिए, आंसर इसका बी। बी में यही है, पहले समस्या की व्याख्या, दूसरा आपका है थर्ड वाला जो वैकल्पिक समाधानों पर प्रयास करना, जो हमारे पास समाधान है विकल्प हैं उनको देखना, फिर विकल्पों पर विचार करना, फिर विकल्प चुनना, फिर है निर्णय के लिए जिम्मेदारी लेना, क्योंकि हमने एक विकल्प चुन लिया तो हमें जिम्मेदारी भी तो लेनी पड़ेगी। और ये किसके अनुसार थे, ये थे हमारे एफ आपका ड्रेकर के अनुसार। नेक्स्ट देखिए, शिक्षा के विस्तार के छह मूल क्रम क्या है, तो छह मूल क्रम की बात की जाए तो वो हमारा यहाँ पर आंसर जो है वो रहेगा ए। पहला देखिए ध्यान देना, दूसरा रुचि, तीसरा इच्छा, चौथा विश्वास, पांचवा कार्रवाई और आपका छठा संतुष्टि है। ठीक है, क्योंकि आपको संतुष्टि नहीं होगी तो इतना प्रोसेस बेकार हो जाएगा। पहले आप अटेंशन खींचेंगे लोगों का, फिर उनमें रुचि इंटरेस्ट जगाएँगे, फिर इच्छा डिजायर करेंगे, फिर विश्वास बिलीव आएगा, फिर कार्रवाई करेंगे, ठीक है, फिर संतुष्टि है। नेक्स्ट चलते हैं, निम्न खाद्य वर्गों में से मुख्य खाद्य वर्ग कौन सा है, तो आपको पता ही है मुख्य कौन सा है, वो हमारा गेहूँ व मोटे अनाज, ये मुख्य खाद्य वर्ग है, क्योंकि सब्जी है, सब्जी कुछ भी हो सकती है मगर आटे की रोटियाँ हर किसी के साथ चलती हैं। प्रसार शिक्षा के मूल्यांकन साधन में परखने का, तो ये क्या है, कार्य अभिलेख। ठीक है, क्योंकि कार्य अभिलेखों को परखता है मूल्यांकन। कार्य सरलीकरण का अर्थ है, कार्य सरलीकरण पर कल बहुत क्वेश्चन आए थे, तो कार्य करने की आदतों को बदलना। नेक्स्ट चलते हैं। समय प्रबंधन का एक यंत्र है तो वो हमारा कार्यवक्र, ठीक है, वर्क आपका डायग्राम, तो ये क्या है, समय प्रबंधन का यंत्र है। ये गृह विज्ञान की सौ छात्राओं द्वारा प्राप्त अंकों का किस प्रकार औसत प्रयोग किया जाएगा, तो वो औसत प्रयोग किया जाएगा मध्यिका द्वारा। किसी भी अध्ययन से संबंधित मूलभूत शोध कार्य के समूह को कहते हैं, तो वो कहते हैं संदर्भिका, ठीक है, मूलभूत होता है। इसमें क्या होता है कि फर्स्ट से लेकर लास्ट तक, यानी पांचों चैप्टरों में आपने क्या शोध कार्य किया है उसको ब्रीफ में बता दिया जाता है संदर्भिका में। इसमें पाँच से लेकर दस पेज तक बस होते हैं या पाँच से आठ पेज तक अमूमन बनते हैं संदर्भिका में, और उसी को पढ़कर पूरा हम क्या करते हैं, थीसिस यानी आपका शोध शोध जो कार्य है उसका हम पता कर लेते हैं। ऐसी स्थिति जिसमें स्तरबंद नमूना चयन के तरीके प्रभावकारी होते हैं, तो वो हमारी कौन सी स्थिति है वो देख लेते हैं। वो हमारी स्थिति है आपकी बी, यानी कौन सा है वो, ग्रामीण क्षेत्र, याद रखिएगा। ऐसी स्थिति जिसमें स्तरबंद नमूना चयन के तरीके प्रभावकारी होते हैं तो वो हमारे हैं ग्रामीण क्षेत्र, क्योंकि इसमें ही प्रभावकारी होते हैं। नेक्स्ट चलते हैं। कल पूछा गया था गर्भावस्था होती है, यहाँ पे था डिंबावस्था होती है, तो ये क्या था, इसी का घुमा हुआ रूप था, ठीक है। गर्भ डिंब अवस्था होती है तो डिंब अवस्था होती है गर्भधान से दो सप्ताह तक, ठीक है। यह गर्भधारण के दस दिनों बाद यह गर्भाशय की दीवारों से चिपक जाता है और आहार के लिए माँ के शरीर से संबंध हो जाता है। स्वस्थ सामान्य शिशु की लंबाई है तो वो हमारी है अठारह से बीस इंच। शारीरिक विकास सिर से पैर की ओर होता है, विकास का यह नियम कहलाता है। तो आपको पता ही है, कल भी एक विकास का नियम आया था, वो है मस्ताउदनुमुखी, ठीक है, मस्तिष्क से सिर की ओर, क्योंकि सिर से पैर की ओर, माँ से मस्तिष्क, मस्तिष्क से पैर की ओर, इस तरह से याद रखिएगा। कला मतलब पीजीटी में पड़ सकता है आपके। पूर्व किशोर अवस्था की उम्र है तो वो हमारी है तेरह से सत्रह वर्ष। हमने वर्क सिंप्लीफिकेशन कराया था तभी कहा था कि एक क्वेश्चन यहाँ से आएगा, क्विक रिवीजन में डाली थी। और दूसरा हमने जब आपको जापानी पुष्पचर कराया था तब भी कहा था कि एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है, इसलिए हमने क्विक रिवीजन में वो वीडियो डाली थी। तो आप देख ही सकते हैं कि हाँ वीडियो पढ़ी है तो क्विक रिवीजन में वो इसीलिए डाली गई थी क्योंकि वहाँ से हर बार एक क्वेश्चन बनता रहा था और बनता है।
नेक्स्ट चलते हैं, विकासात्मक कार्य वे कार्य हैं जो किसी प्राणी के जीवन की निश्चित आयु पर ही प्रकट होते हैं। इन क्रियाओं की सफलतापूर्वक प्राप्ति से प्रसन्नता होती है तथा अगली अवस्था के कार्यों को सीखने में सफलता मिलती है। ये परिभाषा किसकी है? तो यानी ये परिभाषा हमारी जो दी गई है, तो जो ये परिभाषा दी गई है वो हमारी बी हरलॉक। कल आया था कि जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है उसके मतलब कौन है, तो वहाँ पे था आपका, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, क्योंकि हमारी तो जो क्वेश्चन इम्पोर्टेंट थे या जो क्वेश्चन कहे गए थे वो पूरे के पूरे वहाँ पे हमें देखने मिले हैं। बस हमने उन्हें टेलीग्राम पर डाल दिए जिससे कि आप भी देख सकें। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। जब दमित संवेगों की अभिव्यक्ति आपकी सृजनात्मक एवं सांस्कृतिक क्रियाओं द्वारा की जाती है तो उसे कहते हैं, तो उसे कहते हैं मानसिक रेचन। ठीक है, दमित हो गया यानी दम गए आपके संवेग। आपका है आपका मेगालोब्लास्टिक अनीमिया निम्न की कमी से होता है। तो आपको बता दें कि ये क्या है, आपका फॉलिक अम्ल और साइनोकोबालामिन दोनों की कमी से बताया जाता है। तो कुछ क्वेश्चन इस तरह से भी आपके आयोग ने फंसा दिए जाते हैं, तो इसलिए आपको क्या करना है, ये पूरा पढ़ना है। मेगालोब्लास्टिक अनीमिया, साइनोकोबालामिन या फिर विटामिन बी ट्वेल्व। ठीक है, साइनोकोबालामिन के क्या हो, विटामिन बी ट्वेल्व तथा फॉलिक एसिड यानी vitamin B nine, vitamin B twelve और विटामिन बी नाइन की कमी से होता है। विटामिन बी ट्वेल्व और फॉलिक एसिड डीएनए के निर्माण और, और कोशिका विभाजन के लिए आवश्यक होते हैं। तो इनकी कमी के कारण अपरिपक्व लाल रक्त कणिकाओं का विभाजन नहीं हो पाता, जिससे आरबीसी यानी लाल रक्त कणिकाएं आकार सामान्य से बड़ा हो जाता है। याद रखना, आरबीसी का सामान्य से बड़ा होना ही आपका क्या है, मेगालोब्लास्टिक अनीमिया कहलाता है। इसे मैकोसाइरिक या फिर हाइपोक्रोमिक अनीमिया भी कहते हैं। याद रखना, ये बहुत पूछा जाता है हाइपोक्रोमिक अनीमिया। तो आरबीसी का बढ़ा हुआ रूप ही क्या है, हाइपोक्रोमिक अनीमिया है। उच्च रक्तचाप से पीड़ित व्यक्ति को, रोगी को देना चाहिए तो वो हमारा है कम सोडियम आहार। घर के, घर में प्रबंधन कहलाता है तो वो कहलाता है पारिवारिक लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए साधनों का प्रयोग। रेयान से बने वस्त्रों को धोते समय धीरे धीरे हाथों से दबाने और मलने की क्रिया का प्रयोग करते हैं, क्योंकि क्या होगा, पानी में भीगने से इसकी ताकत कम हो जाती है। रेयान की क्या होती है, ताकत कम हो जाती है। आप बताएंगे फर्स्ट मैन रेशा कौन सा है, यानी मानव निर्मित रेशा कौन सा है। अभी हम एक एक पेज है जिसमें क्या है, रासायनिक संरचनाएँ हैं, क्योंकि आपके टीजीटी में था ये, मगर क्योंकि रिवीजन में कुछ अच्छा स्कोर या फिर अच्छे वो नहीं होने पर हमने क्विक रिवीजन की श्रृंखला बंद कर दी थी, क्योंकि इसमें हमने रखा था रासायनिक क्रियाओं के ऊपर रेशों का, बट फिर हमने देखा कि नहीं आ, आप इंटरेस्टेड नहीं हैं तो हमने वो बंद कर दी थी। तो आज हम उसको टेलीग्राम पर डाल देंगे, क्योंकि उसमें से क्वेश्चन फंसे हैं, तो इसलिए पीजीटी में आपका नुकसान हो ये हम नहीं चाहते, क्योंकि यहाँ केवल एक ही दे है, वो है सिलेक्शन और कुछ नहीं। क्योंकि आपका सिलेक्शन हो तो ये जानिए कि हाँ हमें हद से ज़्यादा खुशी होगी, क्योंकि आप अपनी अपनी मंजिल तक पहुँच जाएंगे। तो रेयॉन क्या है, रेयॉन से बने वस्त्रों को धोते समय हमें क्या करना है, उन्हें क्या करना, उनमें ताकत क्या होती है, भीगने से कम हो जाती है। ठीक है, बुक मतलब ज़्यादा खींचता नहीं करो कि फट जाएगा। जब दो या दो से अधिक पूरक रंग किसी पोशाक में लगाए जाते हैं तो प्रत्येक रंग पहले से क्या होगा, अधिक गहरा लगेगा, तभी यहाँ पे कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा बनता है। लाइट डार्क डार्क फिर डार्क, इस तरह। आदिवासी क्षेत्रों से संबंधित एक राष्ट्रीय कार्यक्रम है तो वह हमारा है TDP. Anti very very factor कहलाता है तो वो कहलाता है बी वन, इसको एंटी वेरी वेरी फैक्टर कहते हैं। बी वन को ही थायमिन कहते हैं, ये याद रखिएगा। प्रारंभ के दो दिन माँ के स्तनों से निकलने वाला गाढ़ा पीला दूध कहलाता है तो वो कहलाता है आपका कोलेस्ट्रॉम, कोलेस्ट्रम, याद रखना। ये क्या होता है, प्रोटीन युक्त होता है, क्योंकि ये क्वेश्चन आया था कि माँ के दूध में किसकी अधिकता होगी, तो वहाँ पे ऑप्शन कुछ अटपटे थे, तो वहाँ पे प्रोटीन मिले तो प्रोटीन ही सही है। ठीक है, ये प्रोटीन युक्त तरल पदार्थ होता है। किस अवस्था में विटामिन ए की आवश्यकता न्यूनतम होती है, तो वो हमारी है पूर्व विद्यालय अवस्था। आईसीएमआर के अनुसार विटामिन डी की दैनिक मात्रा एक गर्भवती महिला के लिए होनी चाहिए, तो वो हमारी है 10 से 40 आयु। ठीक है, प्रोटीन की चयापचय का मुख्य पदार्थ होता है तो वो हमारा है यूरिया। मानव शरीर में कितने खनिज लवणों की आवश्यकता होती है, तो वो हमारी होती है 24। निम्न में से किस तंतु में पानी सोखने की क्षमता का अभाव होता है, तो वो होता है नायलॉन में। सिल्क, ऊन और सूत, इन तीनों में क्या होता है, पानी सोखने की क्षमता का अभाव नहीं होता। अंडे से कीड़ा बनाने तक की अवस्था का कौन सा क्रम सही है, तो आपका है अंडा, अंडा से लार्वा, लार्वा से प्यूपा और प्यूपा से कीड़ा। इस पर हम पूरी एक वीडियो बना चुके थे, कल ये नहीं आया, बट आते आते रहने क्वेश्चनों में से है, तो आपको पता होना चाहिए।
जो विद्यार्थी पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बता दें कि जो पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं वो टीजीटी की जितने भी प्रैक्टिस सेट हैं उन्हें अवश्य देख लें, क्योंकि लेवल क्वेश्चनों का जो रहेगा उनके एग्जाम में वो पीजीटी रहेगा, मगर उनका जो इंटरव्यू होगा वो पीजीटी लेवल ना होकर टीजीटी लेवल रहेगा, क्योंकि फाइट तो आपने पीजीटी वो पता होता है कि रिटर्न दे के आए हैं तो उन्होंने उतना फाइट कर लिया पीजीटी लेवल का, तो वो आपसे जनरली बातें करेंगे जो आपके टीजीटी लेवल तक की होंगी। तो इसलिए आपके लिए तो दोनों ही पढ़ना बहुत बहुत ज़रूरी है, तो इसे थोड़ा सा इस बात पर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि आपका अगर इंटरव्यू उनमें रह गई तो भी कोई मतलब वो नहीं रहता पास होने का, ठीक है। तो आपका इंटरव्यू में भी पास होना उतना ही ज़रूरी है जितना कि रिटर्न में पास होना। तो रिटर्न में अगर आप पास होने की दमसम रखते हैं तो इंटरव्यू में भी पास होना बहुत ज़रूरी है। तो इंटरव्यू में आपसे वही क्वेश्चन करे जाएंगे जो केवल टीजीटी लेवल के होंगे, यानी जनरल क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इनको कृत्रिम रेशम रेशम भी कहते हैं। तो किसको कृत्रिम रेशम कहते हैं? वो हमारा रेयॉन को कृत्रिम रेशम कहते हैं। कौन सा जानवर ऊन प्राप्ति का स्रोत नहीं है? तो वो हिरन ऊन प्राप्ति का स्रोत नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं, कपास तंतु अनुप्रस्थ काठ में दिखाई देता है। तो अनुप्रस्थ काठ की बात की जाए तो कपास तंतु लंबा दिखाई देता है इस तरह का। नेक्स्ट चलते हैं, कपास उत्पादन में सर्वोच्च स्थान प्राप्त करने वाला देश कौन सा है? तो वो हमारा है अमेरिका। नेक्स्ट चलते हैं, कौन कौन स्वयं निर्मित रेशम नहीं है? तो वो हमारा है लपेट रेशम, यह स्वयं निर्मित रेशम नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पे बात करते हैं रेशम दो तरह की होती है, स्वयं निर्मित और आपकी उत्पादित रेशम, ठीक है। तो स्वयं निर्मित और उत्पादित में क्या अंतर है कि वो अपने आप होती हैं, जैसे सैंतूस के पेड़ पर रेशम का कीड़ा, और उत्पादित में होती है कि मनुष्य के द्वारा जो उत्पादित की जाती है। स्वनिर्मित रेशम यानी मनुष्य के द्वारा जो बनाई जाती है वो होती है, और उत्पादित में भी दो प्रकार की होती है, कौन कौन सी, लपेटा हुआ रेशम और कटा हुआ रेशम। ये पूरा मतलब डायग्राम आपके लिए इम्पोर्टेंट है, तो आप इसे देख लीजिएगा, मैं इसके PDF telegram channel पर डाल दूंगी, ठीक है। मूंगा रेशम, अरंडी रेशम और टस्सर रेशम, ये क्या है, स्वयं निर्मित रेशम है। और जबकि उत्पादित रेशम में क्या है, लपेटा हुआ रेशम और कटा हुआ रेशम। बस याद रखना, लपेटा और कटा यानी काट दिया फिर लपेट दिया, या लपेट दिया फिर काट दिया, इस तरह से याद रखना। नेक्स्ट चलते हैं, भारत में सर्वोच्च सिल्क उत्पादन का क्षेत्र है, तो वो हमारा है भारत में दो ही है, कर्नाटक और जम्मू कश्मीर। मेरिनो ऊन कहाँ सबसे अच्छा पाया जाता है? तो आपको बता दें कि ये पिछली बार भी आया था, ये इस बार भी इस तरह का क्वेश्चन अटका है, यानी कल के एग्जाम में। तो आप देख ही पा रहे हैं कि मेरिनो का है, मेरिनो ऊन मेरिनो भेड़ से प्राप्त एक प्राकृतिक तथा पतला फाइबर है। ये अपनी कोमलता, बारीकी और मजबूती और लचीलेपन और उत्कृष्ट कताई एवं नरमदार बना सकने के गुणों के कारण विश्व प्रसिद्ध है, ठीक है। ये क्या है, ऑस्ट्रेलिया में मेरिनो ऊन सबसे सबसे बड़ा उत्पादक देश है ऑस्ट्रेलिया।
कुछ क्वेश्चन इस बार भी ऐसे ही जाएँगे जिनके आंसर आयोग कुछ मानेगा और जिनके आंसर कुछ होंगे, यानी फिर उन पर क्या जाएगी, पुनर् मतलब कि देखने को दोबारा कहा जाएगा। ये तंतु लंबे अविरल होते हैं और मीटर से मापे जाते हैं, तो बोलते हैं तंतु रेशा। नेक्स्ट चलते हैं आपका आपका है कॉट्स वूल, किसको मिलाकर तैयार किया जाता है, तो वो कपास तथा धागा को मिलाकर तैयार किया जाता है। वस्त्रों को चिकना करना कहलाता है, तो वो हमारा कह, कहलाता है कैलेंडरिंग, क्योंकि इससे क्या होता है, वस्त्र चिकने हो जाते हैं, उनकी सतह चिकनी हो जाती है, फिनिशिंग अच्छी आ जाती है। वस्त्रों को चिकना करना कैलेंडरिंग कहलाता है। यही क्या है, यांत्रिक परसज्जा है। याद रखना कैलेंडरिंग क्या है, यांत्रिक परसज्जा है। आ सकता है वस्त्रों पर कैलेंडरिंग करना क्या है, तो यांत्रिक परसज्जा है। और किसके समान है ये, स्त्री यानी प्रेस करने के समान है कैलेंडरिंग करना। बाट रंजक का उदाहरण है तो वो हमारा है इंडिगो, क्योंकि ये बाट रंजक कल पूछा गया है, ठीक है, इनमें से बाट रंजक है या बाट रंजक रंग है, तो इंडिगो चौथे ऑप्शन पे था, तो हमारा ऑप्शन है इंडिगो। नेक्स्ट चलते हैं, सर्वाधिक स्टार्च पाया जाता है, तो वो पाया जाता है, सर्वाधिक स्टार्च पाया जाता है। अगर स्टार्च की बात करें तो यहाँ पे मौजूद ऑप्शनों में अरारोट है जिसमें सबसे अधिक स्टार्च पाया जाता है। रेयान वस्त्रों के धब्बों को छुड़ाने के लिए करना चाहिए, तो वो हमारा है रसायन, रासायनिक। नेक्स्ट चलते हैं, परसज्जा का उद्देश्य है आकर्षित, आकर्षक बनाना। रंगों का चमकदार व धुंधलापन कहलाता है, तो ये बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट है, वो है हमारा क्रोम, क्योंकि ये जब भी एग्जाम में आता है हू बहू ऐसे ही आता है। नेक्स्ट चलते हैं, आज हम कोशिश करेंगे कि जितने हमने प्रैक्टिस सेट कराए थे, जहाँ से क्वेश्चन बना है पेपरों में, वो आपके सामने हम रख सकें। मांसपेशियों में निम्न एकत्रित होने से शारीरिक थकान उत्पन्न होती है, तो ये याद रखिए, ये कल के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, तो वो हमारा लैक्टिक अम्ल था कल के एग्जाम में, तो वो हमारा राइट आंसर था कार्बन डाइऑक्साइड व लैक्टिक अम्ल, क्योंकि कुछ प्रैक्टिस सेटों में मैंने खाली लैक्टिक अम्ल कराया है। ला से मैंने कहा था लैक्टिक अम्ल यानी कहाँ बनेगा, जब आपको थकान हो जाए। नेक्स्ट चलते हैं, आपका एंजल ने निम्न का बजट में कोई प्रावधान नहीं रखा है, तो एंजल का बजट का इसीलिए मतलब अच्छा नहीं माना जाता, वो है बचत का, क्योंकि जिस बजट में बचत का कोई प्रावधान ना हो वो बजट अच्छा नहीं होता। भविष्य को देखते हुए जैसे जैसे आय वृद्धि होती है, निम्न पर होने वाला व्यय का प्रतिशत घटता जाता है, तो वो हमारा है भोजन। प्रेषण प्रक्रिया में ग्रहणकर्ता शाब्दिक अशाब्दिक संदेश का विश्लेषण करता है, जो प्रेषक भेजता है उसे कहते हैं, तो जो भेजता है उसे डिकोडिंग कहते हैं। गरीब रेखा की गणना की जाती है तो वो की जाती है प्रति व्यक्ति आय से।
वयस्क के लिए सामान्य आपका सिस्टोलिक व डायस्टोलिक रक्त दाब होता है तो वो हमारा होता है सिस्टोलिक और डायस्टोलिक पूछा गया है तो 120 से 80 एम एम। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं तो आप क्या करें, बस धैर्य बनाए रखें। भूरी क्रांति से संबंधित है तो जो भूरी क्रांति होती है वो हमारी किससे होती है, उर्वरक से होती है। याद रखना ये आयोग की तरफ से गलत माना गया था, तो यहाँ पे भी कोई जवाब नहीं है, बट यहाँ पे जो ऑप्शन है वो एक भी भूरी क्रांति से नहीं है। ठीक है, पीली क्रांति की बात करें तो तिलहन के लिए होती है, और जबकि हरित क्रांति में आपके क्या आ जाते हैं, गेहूँ चावल आ जाते हैं, खाद्यान्न आ जाते हैं, और सेरीकल्चर किसमें आता है, रेशम में आता है। नेक्स्ट चलते हैं। अतिसार, त्वचा शोध और अवसाद के लक्षण हैं तो वो हमारे हैं चर्मग्राह के। ठीक है, जिसको चर्म रोग हो जाता है विटामिन बी फाइव या फिर निकोटिनिक अम्ल की कमी से चर्म गया या फिर पेलेग्रा, याद रखना क्योंकि किसी किसी रोग के दो नाम है वो रख दिए जाते हैं जो जनरली लोग नहीं जानते, तो पे, पेलेग्रा या फिर चर्मग्राह एक ही रोग है। मिल्क से एक उदाहरण है तो वो हमारा है पूर्ण स्वच्छ आहार का। कल आया था, हमने ये टेलीग्राम पे डाल दिया था आहार से रिलेटेड कि सॉफ्ट डाइट हार्ड डाइट मतलब कितने प्रकार की होती है लिक्विड डाइट, तो उसमें पूछा था पूर्ण तरल आहार है, तो पूर्ण तरल आहार आपका उसमें था अशुद्ध, मतलब पूर्ण अशुद्ध आहार या शुद्ध आहार नहीं है, तो वो हमारा चाय था, जो ऑप्शन था वो चाय था। ठीक है, क्योंकि दाल का पानी शुद्ध तरल आहार हो गया उस ऑप्शन को देखते हुए, क्योंकि उसमें पूछा था शुद्ध तरल आहार नहीं है, क्योंकि चाय क्या करती है हमारी बॉडी को हार्मफुल है, नुकसान देती है, बट हम जनरली हिंदुस्तानी चाय पीते हैं सुबह सुबह, इसमें भी कोई दोहराई नहीं है कि मतलब हम सभी चाय पीते हैं। आईसीडीएस प्रारंभ किया गया था तो वो किया गया था 1975 में, 2 अक्टूबर 1975 को प्रारंभ किया गया था। चीनी का जेली में कार्य है तो वो हमारा है बैक्टीरिया को निष्क्रिय करना, क्योंकि अगर हम जेली में चीनी डाल देते हैं वो पका देते हैं तो उसको बैक्टीरिया नहीं लगते किसी भी अचार को। तो मिल, मिल आपका है सिलवाए गए वस्त्रों की अपेक्षा सिले सिलाए वस्त्र निम्नलिखित कारणों से बेहतर होते हैं क्योंकि आसानी से उपलब्ध होते हैं। हम लोग यही करते हैं नब्बे परसेंट कि सिलवाते नहीं हैं, जिनके पास टाइम अधिक है वो टेलर के चक्कर काट सकते हैं। अमूमन आधे से ज़्यादा पॉपुलेशन सिले सिलाए वस्त्रों को पहनती है क्योंकि टाइम बचता है, मनी बचती है, प्लस चॉइस अधिक मिल जाती है। बच्चों में होने वाले सार्वभौमिक परिवर्तनों का उदाहरण नहीं है तो वो हमारा है पठन, ये सार्वभौमिक नहीं है। एक कॉलेज के जलापान गृह में निम्नलिखित तरह से आहार वितरण किया जा सकता है, तो सबसे अच्छा आहार वितरण होता है स्वयं लेकर लेने की सेवा, ठीक है, सेल्फ सर्विस। आईडीडीएम के मरीजों को आहार में कार्बोज की पूरी तरह से ना रोकना चाहिए, तो वो हमारा है आपका पूरी ऊर्जा प्राप्त नहीं होती। चीनी को अब अपमिश्रित किया जाता है तो वो हमारा सफ़ेद पत्थर से।
नेक्स्ट चलते हैं। निम्न में से क्या प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम में जरूरी आवश्यकता नहीं है? तो वो हमारी है प्रतिपुष्टि, ठीक है, यहाँ ये आवश्यक नहीं है जो प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम है। अनौपचारिक शिक्षा का उद्देश्य है तो वो हमारा क्या है? जो पत्र इसमें अनौपचारिक शिक्षा कार्यक्रम में प्रवेश नहीं हो सके, यानी जिन्होंने औपचारिक शिक्षा नहीं ग्रहण की है उनके लिए अनौपचारिक शिक्षा का प्रावधान होता है। महिलाओं में बच्चों को चहुमुखी विकास किस कार्यक्रम का प्रतिबिंब है, प्रतिबिंब है, बल है? तो वो हमारा ड्वाकरा का, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। बच्चों में बिस्तर गीला करने की आदत निम्न का नतीजा हो सकती है, तो वो हमारी है उपयुक्त सभी। कल वाले पेपर में उपयुक्त सभी करके बहुत आंसर थे। विकास पर शोध कार्य में महत्वपूर्ण योगदान दिया है, तो विकास पर किसने दिया है? तो आपको पता ही है चार्ल्स, इसमें जो राइट आंसर जो रहेगा विकास पर वो हमारे जेड जीन प्याजे रहेगा, क्योंकि इन्होंने क्या दिया है, चार आ, आपकी स्टेज दी है विकास को लेकर, कॉग्निटिव डेवलपमेंट या फिर आपका सेंसरी मोटर्स, इस तरह से चार स्टेज हैं, जीरो से दो, दो से दो से आपका छः, छः और सात से ग्यारह, ग्यारह से एबव, इस तरह से। नेक्स्ट चलते हैं। कपड़ा सिलने की कला को सीखने के लिए उपयुक्त कपड़ा है, तो वो हमारा होता है सूती कपड़ा, क्योंकि ये भागता नहीं है। किशोरों द्वारा वस्त्रों के चुनाव में सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक होता है, तो वो हमारा है प्रतिनिधि आपका प्रचलित शैली, यानी जिसका ट्रेंड चल रहा हो। ग्लूकोमा संबंधित है, तो वो हमारा है ग्लूकोमा आंखों से संबंधित है, ये बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट है। ग्लूकोमा या सब सबल का है, ठीक है, आंखें बड़ी हो जाती हैं। विश्व विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है, तो वो मनाया जाता है सोलह अक्टूबर को। नेक्स्ट चलते हैं। पहली पंचवर्षीय योजना लागू की गई थी, तो वो की गई थी उन्नीस सौ इक्यावन में, प्रथम पंचवर्षीय योजना। इसी के बाद आपका इसी में उन्नीस सौ बावन में सामुदायिक विकास कार्यक्रम शुरू किया गया था इसी पंचवर्षीय योजना के अंदर। उन्नीस सौ तिरपन में क्या हुआ था, राष्ट्रीय प्रसाद सेवा प्रारंभ की गई थी, जिसमें भांगड़ा, नागल, दामोदर घाटी, हीराकुंड जैसी बहुउद्देशीय योजना भी इसी पंचवर्षीय योजना की देन है, प्रथम पंचवर्षीय की। ये क्वेश्चन कल आ चुका है टीजीटी में। आपका एस्बेस्टस क्या है, तो ये क्या है आपको सबको पता है, एक मिनरल तंतु है, यानी खनिज रेशा है। वह कपड़े जो करघे से सीधे निकाले जाते हैं उन पर किसी प्रकार की परिचर्या न की जाए, वे कहलाते हैं, तो वो कहलाते हैं आपके ग्रे वुड से, याद रखिएगा। आपका पीजीटी के लिए बहुत शानदार क्वेश्चन है ये। नॉन स्टिक बर्तनों में आपका टेफ्लॉन कोटिंग किसकी किसकी है, तो वो हमारी टेफ्लॉन कोटिंग जो है तो वो हमारी है पॉली टेट्राफ्लोरोएथिलीन की, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं।
अधिकतम मूल्य का रंग, अधिकतम मूल्य का रंग है तो वो हमारा होता है काला, ये सबसे महँगा है। अगर सस्ते बात करें सस्ते रंग की तो वो हमारा सफ़ेद है। संतुलन लय तथा अनुपात कहलाते हैं, कला के सिद्धांत हैं ये दोनों। नेक्स्ट चलते हैं, आपका आयकर निम्न प्रकार का कर है तो वो हमारा आयकर जो हमारा प्रत्यक्ष करों में आता है, क्योंकि आयकर सीधे आय पर लगाया जाता है, उसमें किसी प्रकार की अप्रत्यक्षता नहीं होती, तो ये हमारा प्रत्यक्ष कर है। नेक्स्ट चलते हैं, आपका है कीड़वन से क्या बढ़ता है तो वो बढ़ता है पाचनशीलता। नेक्स्ट चलते हैं, प्रभावशाली संप्रेषण किसके द्वारा होता है तो वह है समूह चर्चा के द्वारा। ये कल आ चुका है कि इसमें से क्या सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा तो वो रहेगा उसमें था प्रदर्शनी। स्टॉक रजिस्टर में विवरण होता है तो वो होता है क्रय की गई सामग्रियों की सूचियों का। आपका है रसाकर्षण का सिद्धांत संरक्षित करने के लिए उपयुक्त किया जाता है या उपयुक्त किया जाता है तो वह हमारा उपयुक्त सभी जेल, जेली और अचार। इसमें क्या होता है, खाने में आपके स्वाद आ जाता है, आकर्षण आ जाता है, रसाकर्षण आ जाता है, टेस्ट बढ़ जाता है। डिब्बा बंद युक्त भोज्य पदार्थों में भूरी बिंदी दर्शाती है तो वो दर्शाती है तरल पदार्थों को, ठीक है, भूरी बिंदी तरल पदार्थों को। आपकी जो लाल बिंदी है वो मांसाहारी को दर्शाती है और हरी बिंदी है वो क्या करती है, आपके शाकाहारी को दर्शाती है। नेक्स्ट चलते हैं, आपका समीपवर्ती रंग आयोजन है तो वह है एक रंगीय योजना। समीप यानी जो पास पास हो, जैसे प्राथमिक रंग के पास पास होते हैं आपके नीला पीला और लाल, तो ये सब क्या हो गए, समीपवर्ती हो गए। इसमें से कल एक आया था, अगर ये आप फ्लो चार्ट अच्छे से समझ लेंगे तो क्या होगा कि कैसे भी क्वेश्चन उंट पुंट रख दिया जाए आपकी समझ से बाहर नहीं जाएगा। डिजाइन में उतार व चढ़ाव को कहते हैं तो वो कहते हैं लय, ठीक है, क्या कहते हैं उसको, लय। लय ही होती है जो उतार चढ़ाव देती है, जिस तरह गानों में होता है, फिर नीचे आ जाता है आवाज़, ठीक है, स्लो हो जाता है सब, आवाज़ का मंद हो जाना वो लय का ही कारण है। लाइसिन पाया जाता है तो वो पाया जाता है दाल में, ठीक है। शरीर को सबसे अधिक ऊर्जा प्राप्त होती है तो वो होती है वसा से। कल वसा से आया था कि एक ग्राम वसा में कितना होगा, तो यहाँ पे साफ साफ दे रखा है नौ ग्राम ऊर्जा प्राप्त होती है। तो वहाँ पे भी ऑप्शन यही था कि एक ग्राम में कितना है, नौ ग्राम ऊर्जा प्राप्त होती है। अगर कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो वो चार ग्राम है एक ग्राम में, ठीक है, चार वो है एक ग्राम में चार मिलेगी। और प्रोटीन की बात करें तो वो भी चार मिलेगी, याद रखना है। निम्न में से कौन सा संप्रेषण माध्यम पहले प्रारंभ हुआ था तो वो हमारा छपाना, छापना, ठीक है, छापना सबसे पहले प्रारंभ हुआ था, ठीक है, उसके बाद ही कोई और चीज छापना प्रारंभ हुई है। अनावश्यक मशीन अमीनो अम्ल है तो वो हमारा है शरीर द्वारा उत्पादित हो, ये सब अनावश्यक है क्योंकि बाहर निकाला जाता है। वसा की मात्रा इस, किस स्थिति में बढ़ा दी जानी चाहिए तो वो हमारा है कुपोषण की स्थिति में बढ़ा दी जानी चाहिए।
वह व्यक्ति जो नवीन विचारों के किसी समुदाय में सबसे पहले अंगीकार करता है उसे कहते हैं, तो उसे कहते हैं नव प्रवर्तक, ठीक है, क्योंकि नवीन विचारों को स्वीकार करता है। सब आपका सब्सिडाइज्ड प्रोसेसिंग इन खान पान प्रबंधों में की जाती है, तो वो हमारा एयर आपका कैटरिंग में, कैटरिंग में। शोध प्रस्ताव लिखने के लिए सही अनुक्रम बताइए, तो वो हमारा जो सही अनुक्रम है वो हमारा रहता है पहले प्रस्तावना, फिर हमारा जो रहता है ये देख लेते हैं, पहले प्रस्तावना रहती है, फिर उद्देश्य रहता है क्या हम ऑब्जेक्टिव बना रहे हैं, फिर साहित्यों का पुनरावलोकन यानी हम रिव्यू करते हैं, लिटरेचर रिव्यू, कार्य प्रणाली देखते हैं क्या हम उसमें लगाने वाले हैं, सिस्टम क्या रखेंगे, किस तरह से हम रिव्यू करने के बाद अपने वाले टॉपिक पर काम करेंगे, आंकड़ों का विश्लेषण, फिर हमें जो टूल्स या फिर सेल्फ में टूल्स जैसे भी हों, हमें जिस तरह से आंकड़े प्राप्त हुए अपने टॉपिक पर उनका हम विश्लेषण चार्ट देते हैं चौथे चैप्टर में। फिर हम ग्रंथ सूची लगाते हैं पाँचवें चैप्टर के बाद, ठीक है, याद रखना इसमें ऑप्शन कम है, तो इस तरह से जो ऑप्शन होते हैं हम उन्हीं के अकॉर्डिंग अपना आंसर लगाते हैं। तो ग्रंथ सूची लगाते हैं जिसको हम बिब्लियोग्राफी या फिर रेफरेंस भी कह सकते हैं। यौन अवस्था की बाधा में शामिल है, तो उपयुक्त सभी हमारी यौन अवस्था की बाधा में शामिल है। नेक्स्ट चलते हैं, प्रेशर कुकर की डिजाइन किस प्रकार की जाती है ताकि भोजन को उपयुक्त रूप से पकाया जाए, तो वो हमारा होता है अस्सी सेंटीग्रेड से आपका पच्चीस, ठीक है। तो वसा की कमी से निम्न रोग हो जाता है, तो वो हमारा है फाइनोडार्मा, याद रखना ये बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट है पीजीटी के लिए, है छोटा सा पर इम्पोर्टेंट है। सब्जियों में लाल तथा बैंगनी रंग निम्न वर्ण के कारण होता है, तो वो हमारा एंथोसाइनिन, ये माना था आपके आयोग ने, ठीक है। कुछ किताबें आपको फ्लो आंसर देंगी, बट आयोग का जो आंसर था वो ये था। कम दूरी की दुकान, कम दूरी की दुकान से छोटी मात्रा में बार-बार सामानों तथा साबुन खरीदने को कहते हैं, तो वो कहते हैं सुविधाजनक सामान, ठीक है। जब हमें सुविधा होती है हम तभी सामान ले आते हैं। बंधन का उपयोग किया जाता है, तो वो किया जाता है उपयोग सभी, ठीक है। कपड़ों पर मुहाने को सुरक्षित रखता है, हुक और आंखों पर और उपयुक्त सभी पर, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, आपका है एवी एसिड को एडगर डेल ने किसके अंतर्गत वर्गित किया है, तो वो किया है अनुभव शंकु, ठीक है, इसके अंतर्गत वर्णित किया है। ट्राइसेम शुरू हुआ था, तो वो हुआ था 1979 को। प्रतिचयन किस प्रकार की सूचना प्राप्त करने के लिए किया जाता है, तो वो किया जाता है विचरण, विचरण की सूचना प्राप्त करने के लिए। पारिवारिक लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु कार्य करने की दिशा का खाका बनाना कहलाता है, तो वो कहलाता है योजना बनाना।
संक्रिया चार्ट है तो वो हमारा है प्रसार संचार की एक प्रक्रिया। संक्रिया चार्ट क्या है? संचार की एक प्रक्रिया। खून के धब्बे किस प्रकार दूर किए जा सकते हैं? तो वह ठंडा पानी, नमक व साबुन के द्वारा दूर किए जा सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं। हाँ, यह विशेष रूप से सजावट में प्रयोग किया जाता है तो वह है हल्का कतरन, इसको हम सजावट में ले लेते हैं जो रंगीन होती है। ग्लूकोज के ग्लाइकोजन बनने की प्रक्रिया कहलाती है, ये कल ऐसे कैसे पूछा गया था, तो वो हमारी है आपका है ग्लाइकोजेनेसिस। ठीक है, ग्लाइकोजेनेसिस क्या होता है ऐसे पूछा गया था, तो ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बनने की प्रक्रिया है। पॉलीसेकेराइड से निम्न शर्करा आती है तो वो आती है उपयुक्त सभी, यानी स्टार्च, पैक्टिन और ग्लाइकोजन, यानी उपयुक्त सभी। नेक्स्ट चलते हैं। 20 ग्राम प्रोटीन, 60 ग्राम कार्बोहाइड्रेट तथा 10 ग्राम वसा निम्न ऊर्जा का प्रदान करेंगे। तो यहाँ पे आपको करना कुछ नहीं है, प्रोटीन आपको कितना मिलता है चार, सीधे चार से मल्टीप्लाई कर देना, यहाँ पे भी चार से और यहाँ पे 10 ग्राम वसा से नौ से। ठीक है, तो यहाँ पे आपको इतना करने से क्या होगा, इनका टोटल मिल जाएगा कि कितना प्राप्त होता है। तो यहाँ पे आपका है 410 कैलोरीज। शिक्षण सहायता किसके अनुसार चयनित की जाती है? तो वो क्या आती है उपयुक्त सभी के अनुसार। क्षार के गर्म व सांद्र घोल में ऊन और सिल्क के तंतु क्या होते हैं, घुल जाएँगे गर्म घोल में, क्योंकि आपको पता है सिल्क को क्या करता है, गर्म पानी में डाला जाता है तो कोकून बाहर निकल आता है। प्ला आपका जो प्ला, वो बनता है, कोकून बनता है, उसको हम गर्म पानी में डालते हैं तो हमें सिल्क का धागा प्राप्त होता है। पॉलीडिप आपका डिप्सिया, पॉलीकेजिया और पॉलीयूरिया निम्न रोग के लक्षण हैं, तो वो हमारे हैं डायबिटीज के। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। डायबिटीज पे एक क्वेश्चन आया था तो हमने उसे देखा और हम उसे बताएंगे, इसमें है नहीं है, इस वाले प्रैक्टिस सेट में एक प्रैक्टिस सेट है, उससे वो हूबहू रखा गया है। कपड़े की लंबाई बाई चौड़ा को वांछित दिशा में लाने के लिए वस्त्रों पर की जाने वाली परसज्जा कहलाती है, तो वो कहलाती है आपकी टेडरिंग, याद रखना टेडरिंग। हाँ, एक हज़ार मिलियन मानव रक्त में ग्लूकोज की मात्रा होती है, तो वो होती है हमारी अस्सी से एक सौ बीस। शरीर के तापक्रम में एक फ़ारेनहाइट परिवर्तन होने से ऊर्जा ह्रास, हाँ, क्या ऊर्जा ह्रास होती है, तो वो हमारी होती है सात परसेंट। ठीक है, एक ग्राम एक फ़ारेनहाइट बढ़ेगा तो सात ग्राम क्या जाएगी आपकी ऊर्जा जाएगी, सात परसेंट आपकी ऊर्जा जाएगी। हेपेटिस कोमा में प्रोटीन की मात्रा दी जाती है तो वो दी जाती है कम।
किसी लक्षण के लिए तीन आयामों की पहचान की गई है, वे हैं, वो हमारे हैं मॉडल्स, नमूना और लक्ष्य, यानी उपयुक्त सभी। तो यहाँ पे हमने एक प्रैक्टिस सेट पूरा किया, एक प्रैक्टिस सेट कंप्लीट हुआ। जो विद्यार्थी आपके पीजीटी के एग्जाम के लिए जा रहे हैं उनके लिए एक नई श्रृंखला लाने वाले हैं, बट उनके लिए एक मैसेज है हमारी तरफ से, एक रिक्वेस्ट है, एक प्रार्थना है, कुछ भी समझिए, छोटी बहन या बड़ी बहन, उन्हें क्या करना है कि पीजीटी के सारे प्रैक्टिस सेट लगाने हैं, क्योंकि उससे होगा क्या कि जब आप इंटरव्यू में बैठेंगे तो इंटरव्यू फाइट हो जाएगा, क्योंकि इंटरव्यू में आपको पीजीटी का लेवल ना पूछकर टीजीटी का लेवल पूछा जाएगा। ये बिल्कुल आप गांठ बांध के चलिए, क्योंकि उनको पता है कि पीजीटी का लेवल तो आप क्रॉस करके आ ही चुके हैं उनके सामने। भाई बैठे कब हो, जब पीजीटी का टेस्ट आपने फाइट कर लिया है, तो आपसे अमूमन टीजीटी का लेवल पूछेंगे, वो पीजीटी का लेवल नहीं पूछेंगे। तो मेरी तरफ से यही बस एक रिक्वेस्ट है कि आप टीजीटी के मॉडल पेपरों को भी या प्रैक्टिस सेटों को अवश्य लगा लीजिए, क्योंकि हूबहू जो एग्जाम में आ चुके हैं क्वेश्चन वहीं से आपसे इंटरव्यू में पूछा जाएगा, बाहर से कुछ भी पूछा नहीं जाएगा। तो अभी के प्रैक्टिस सेट के लिए बस धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।